दिपिका, मैं भगवान से दुआ करता हूँ कि तुम हो मेरी हर फिल्म की हिरोई राम चाहे लीला, लीला चाहे राम राम लीला के पास अब बस दो दिने, जिसके बाद दोनों बॉलिवोड लव कपल टू मैरिज लव कपल की लिस्ट में अपना नाम शुमार कर लें दिपका पधुकोन और रनवीर सिंग ने जब से अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपनी शादी की टेट की अनॉंसमेंट की है तब से लेकर अभीता, ये एक टॉप होट ट्रेंडिंग टॉपिट बनकर सोशल मीडिया पर धूम बचा रहा है हर कोई अपनी अपनी तरह से दोनों ये अक्टरस को बधाई देने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है बाजी राव मस्तानी की शादी को लेकर फैंस के उत्साह तो है लेकिन उससे जादा उनमें इस बात की क्यूरियोसिटी भी है कि आखिर इस मोस्ट अवेटेड मैरिज की खास तेयारिया क्या है जैसा कि आप जानते हैं कि रनवीर औ दिपका की शादी इटली के लेकोमोस दिर डेल बेलीवियानो विला में होने वाली है जिसके लिए दोनों ही ने अपनी करीबियों को ही बुलाया है इसके साथ साथ दो दिन तक चलने वाली शादी में बनने वाले पकवानों की चालकारी हमें मिल गई है रिपोर्स के मताबिक चूकि शादी इटली में हो रही है इस वज़े से महमानों के लिए इटैलियन और कॉंटिनेंटल पक्वान रखे जाएंगे इसके साथ साथ इंडिया के कुछ खास पक्वानों का मज़ा भी महमान उठा सकेंगे शादी में दोनुक नॉर्थ और साउथ हिंडियन डिशेज दनेंगी जिसका कारण है कि रनवीर नॉर्थ हिंडियन है और दिबिका एक साउथ हिंडियन है शादी की डेट 14-15 तारिक की है जिसमें शादी कॉंकडी और सिंधी रिती रिवास से अलग-अलग दिन में होनी है इसलिए शादी में North और South Indian की डिशेज रखी जा रही है North डिशेज में मक्के की रोटी, सर्सो का साथ, ताल मक्नी जैसे पक्वान भी परुसे जाएंगे जिस दिन शादी कॉंकडी रीती रिवास से होगी, उस दिन दोसा, इडली और चावल से बनी कई डिशेज में में रखी जाएंगी इसके अलावा, सुच्जर लैंड से स्पेशनल शेफ को भी बुलाए गया है, जो दिपका और रनवीर का केक तैयार करेगा आपको बता दे, दिपका रनवीर का पहला रिसेप्शन 28 और 29 नवंबर को बैंगलोरू के होटल गलीला पैलेस में होगा वही दूसा रिसेप्शन मुंबई में 30 नवंबर और 1 दिसमबर को होटल ग्रैंट क्याथ में होगा, जिसमें बॉलिवर सेलेब्स और दूसी हस्तिना भी शिरकत लेंगे अब देखना ये है कि होने वाली दीव वीर की शादी की बाकी तयारियों से परदा कप उठता है, जिसमें सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी तो इनकी रेटिंग ट्रेस पर होगी, जो हमेशा से लोगों में ट्रेंसेटर बनके भरता है, हम दिपिका और रनवीर की होने वाली शादी के लिए उनको पताई देते हैं।